नमस्कार दोस्तों देन की दिपावली दिपावली पास थी राजा गुष्णो देवराय चाहते थे कि इस पार की दिपावली कुछ विशेश हो इसके लिए चर्चा जोरो पर थी कि क्या कर जाए जो उस्सव यादकार बन जाए राज भुरोईद ने कहा महाराजा विशाल धार्मिक कता का आयोजित क्या जाए एक मंतिर ने कहा महाराजा केल उस्सव आयोजित करे किसी ने कहा जादी गुरो का कर्टब रखा जाए राजा ने देनल से पुछा तो वो बोला महारजा रात के दिपक की रोशनी से मन प्रसन हो जाता है यदि दिन का उजाला भी दिपो से हो जाए तो इस बार्दिपावली यादगार हो जाए हम कुछ समझे नहीं पुछा महाराज घर की दिपक होते है बच्चे इसलिए इन बच्चों के लिए ऐसा मेला लगाया जाए जिसका अगर प्रबन बच्चों के हाथों में हो वो अपनी मर्जी से जो चाहे करे बड़े उसमें अस्टक्स पेक ना करे बच्चों का राज हो बड़े भी मेले में जाए मगर बच्चे बनकर तेना लिशे कहा इससे तो बड़ा मज़ा आएगा पुरुष्ण देव भी उससा से बोले जी महराज और सबी बच्चों को आपकी और पुरसकार भी मिले राज्य के खेल मंत्रे ने कहा तो ठेक है इस बार घर के दिपक यानि बच्चे ही दिपावले की तियारी करेंगे राजा ने सहमत दी राज्य के बच्चों की तियारी से मेला भरपूर मनोरंचक वहरंगिन साबित हुआ महाराजा ने तेनाले को देखकर कहा तुम्हारे सुझार से ही हमें अपने देन के उजाले की ताकात पचाचली तेनाले ने मुश्करा कर राजा को धनिवाद किया दोस्तों हमारे वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर देना